कि पियाजे ने जो स्कीमा कहा वो किसको कहा है, ठीक है। स्कीमा बेसिक बिल्डिंग ब्लॉक्स उन्होंने कहा। अभी भी आपको ये अगर समझ नहीं आया है तो अब मैं आप लोगों को एक पिक्चर दिखाता हूँ, उससे आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा कि स्कीमा होता क्या है एक्चुअल में, ठीक है। तो उसका बिल्डिंग ब्लॉक्स वर्ड याद रखिएगा, क्योंकि बिल्डिंग ब्लॉक्स जो वर्ड है आ, वो बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, क्योंकि एग्जाम में पूछेगा तो बिल्डिंग ब्लॉक से पूछेगा। और इसी को उन्होंने क्या कहा, स्कीमा वर्ड यूज किया है। ओके, तो यहाँ से हम फिर से शुरू करते हैं। मैं आप लोगों को बता रहा हूँ कि अब हम बात करेंगे स्कीमाज के बारे में, और इसी को हमने क्या कहा, अभी तक हमने कहा इसको बेसिक बिल्डिंग ब्लॉक्स, हमने वर्ड यूज किया, ठीक है। और schemas as unit of knowledge भी वो वर्ड यूज कर रहे हैं इसके लिए। अब आ जाते हैं यहाँ पिक्चर और इसको हम समझेंगे पूरी तरह से फिर से। जो ये parents है, ये चाइल्ड है, कुछ चीजें आपको यहाँ पे पढ़ने में ना भी आए तो आप लोग समझ लीजिए, मैं आप लोगों को समझा रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पे क्या है, ये डॉग है, <clears throat> बच्चे ने पहली बार कुत्ता देखा है। अब उसने देखा, parents ने बताया कि ये क्या है, डॉग है। बच्चे ने अपने दिमाग में स्कीमा बनाया, स्कीमा मीन्स बिल्डिंग ब्लॉक्स। अब ये बिल्डिंग ब्लॉक्स क्या बनाया, उसने कहा एक पूंछ है, टेल है, और उसके चार लेग्स हैं, कान है, ठीक है, तो ये कुत्ता हो गया। मीन जिस चीज के उसने एक स्कीमा उसके दिमाग में बन गया, जिसकी एक पूंछ हो, कान हो और चार टांगे हो, वो क्या होगा, कुत्ता होगा, क्योंकि parents ने बता दिया इसको डॉग बोलते हैं। अब हुआ क्या कि अगली बार उसने फिर से उस कुत्ते को देखा। अब देखिए स्कीमा जो है वो अपडेट भी होता है, ध्यान ये दीजिए, ठीक है। अगर कुत्ते ने यहाँ पे क्या किया, बार्क किया, भौं भौं किया, तो उसने अपने स्कीमा ऐड कर दिया स्कीमा में। पहले क्या था, पूंछ थी, पैर थे, आ, कान थे, अब उसने साउंड भी याद कर लिया कि अच्छा ये साउंड भी करता है, तो मीन्स अभी कुत्ता ही है। parents ने, बहुत इंपॉर्टेंट है इस चीज को थोड़ा सा ध्यान से देखिए। अभी यहाँ पे उसने उसे टच करके देखा तो फरी लगा, उसने कहा अरे हाँ ठीक है, ये भी उसने स्कीमा में ऐड कर दिया। स्कीमा को इसीलिए बिल्डिंग ब्लॉक्स बोला जाता है। बिल्डिंग ब्लॉक्स समझ में आ गया होगा आपको, जैसे बच्चों का एक खिलौना होता है ना, उसमें हम जोड़ जोड़ के बनाते हैं ऊपर को, उसे बिल्डिंग ब्लॉक्स कहते हैं। तो इसी तरह से वो बिल्ड हो रहा है, स्कीमा भी बिल्ड होता जा रहा है कि उसने कहा कि टेल था, लेग्स थे, फोर लेग्स थे, दो कान थे, टू इयर्स उसने किया, ठीक है, फरी है, और फरी होने के साथ साथ ये बार्क भी करता है। अब देखिए चैलेंज कहाँ पे आता है, देखिए सारे टर्म्स आपके यहीं पे क्लियर हो जाएंगे। अब उसने यहाँ पे दिया, देखा, उसने कुत्ता देखा तो उसने कहा डॉग, इसका मतलब समझ गया हो, साइमुलेशन हो गया यहाँ पे। उसने कहा चलो ठीक है, जो स्कीमा बना था उसने उसे फिक्स बैठा लिया। अब क्या हुआ, अचानक से अचानक से ये हुआ कि अगले दिन एक बिल्ली आ गई वहाँ पे। उसने देखा कि बाल भी हैं इसके, फरीब तो है ही ये, उसके दो कान भी हैं, इसके पूंछ भी है, चार भी है, तो उसने कहा ये तो क्या है, डॉग है। उसने क्या मान लिया इसको, डॉग मान लिया। और अगली बार देखा उसने तो ये तो ऊपर चढ़ रहा है, तो उसने कहा ठीक है कुत्ता पेड़ पे भी चढ़ता होगा, उसके बारे में तो यही है। अब हुआ क्या कि यहाँ पर बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है कि parents ने बोला कि नहीं ये क्या है, कैट है। यहाँ पे क्या कहा उसने, कैट कहा। तो बच्चे के जो माइंड में आया एक डिसइक्विलिब्रियम आ गया। ध्यान दीजिए इस वर्ड का नाम, इस वर्ड को आप ध्यान देना, डिसइक्विलिब्रियम। डिसइक्विलिब्रियम आ गया, नीचे देखेंगे, ठीक है, आ, सारी सारी चीजें देखेंगे, लेकिन आपको याद रखने, मैंने बोला था कि डिसइक्विलिब्रियम आ गया इसके दिमाग में बच्चे के, मीन्स असंतुलन की स्थिति आ गई है। उसने कहा कि यार कल तक तो ये डॉग जैसा था, अब ये चढ़ गया तो ये बिल्ली हो गई, ठीक है। अब थोड़ा डिसइक्विलिब्रियम आया। parents की यहाँ पे ये एक आ, काम है parents का कि वो समझाए कि जो ऊपर चढ़ रहा है, मीन्स बिल्ली ऊपर चढ़ती है। अब उसके दो स्कीमा बन गए, देखिए, ठीक है, कुत्ते के लिए अलग बना है और बिल्ली के लिए अलग बन गया। वो समझ गया कि अगर वो इस तरह की पूंछ होगी और इस तरह से अगर कोई पेड़ पे चढ़ रहा होगा और साइज वगैरह का मैटर होगा तो वो क्या होगा, कैट होगा। तो अब दोनों चीजें क्या हो गई, उसको क्लियर हो गई, parents ने भी क्लियर कर दी, उसने देखकर भी क्लियर कर लिया। अब उसके माइंड में फिर से क्या हो गया, अकोमोडेशन हो गया है और उसने समझ लिया है। और डिसइक्विलिब्रियम जो था वो इक्विलिब्रियम के उसमें आ गया है, मीन्स स्थिति में आ गया है। मीन्स जो स्थिति उसकी असंतुलन की थी वो संतुलन की स्थिति में आ गया और यहीं पर learning हो गई उसकी, ठीक है। अब इसी तरह से क्लासेस में होता है, कई बार बच्चे का कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होता है, जब क्लियर नहीं होता है तो डिसइक्विलिब्रियम के स्टेट में होता है, teacher का काम है उसको इक्विलिब्रियम के स्टेज में लाना। और जब बच्चा इस इक्विलिब्रियम के स्टेज में हो तो teacher का काम है उसे डिसइक्विलिब्रियम के स्टेज पे ले जाना और उस डिसइक्विलिब्रियम से फिर से उसको सिखा के वापस इक्विलिब्रियम के स्टेज पर लाना, ठीक है। तो कॉन्सेप्ट को कॉन्टिन्यूअस जब teacher चैलेंज करता रहेगा तो वो समझ में आएगा उसको और इसी प्रोसेस में वो सीखता चला जाएगा। प्रोसेस ऑफ अडेप्टेशन में दो चीजें आती हैं, एक होता है असाइमिलेशन, एक होता है अकोमोडेशन, ठीक है। असाइमिलेशन में solving new experience using existing schema, schematas लिखा हुआ, तो स्कीमा जो है उसके बाद डॉग का स्कीमा था, ठीक है, और उसने बिल्ली पर उस स्कीमा को यूज किया तो उसे कुछ तो फाइंड आउट हुआ है, ठीक है। तो जब वो न्यू एक्सपीरियंस हो गया ना, उसे कैट को देखकर उसे न्यू एक्सपीरियंस हुआ और उसने जो एग्जिस्टिंग स्कीमा था उसका, उसको उसमें फिट करने की कोशिश की, लेकिन वो फिट नहीं बैठा, ठीक है। तो अब उसे वहाँ पर सॉल्व करना है। अगर उसने सॉल्व कर दिया, ये फाइंड आउट कर लिया कि भैया ये कैट न, ये डॉग नहीं है, ये कुछ और है, कैट तो उसके पेरेंट्स फाइनल करेंगे। Accommodation, changing existing schemata in order to solve new experience. अब उसने उसमें स्कीमा में चेंज भी कर दिया, उसका स्कीमा जो चार पैर दो कान इस तरह से चल रहा था, उसमें उसने एक क्लाइंब भी कर दिया कि भैया चढ़ता भी है, तो जो चढ़ता है वो बिल्ली होती है, जो नहीं चढ़ पाता वो कुत्ता होता है, ठीक है। तो अब इक्विलिब्रेशन वाला मैंने आपको बताया, असंतुलन की, यहाँ पे संतुलन की स्थिति को इक्विलिब्रेशन कह रहे हैं, ठीक है। तो होपफुली कि आपको समझ में आ गए होंगे, सारे टर्म समझ में आ रहे होंगे आपको। और जब इक्विलिब्रियम की स्टेज से बाहर बच्चा होता है तो उसे क्या करते हैं, उसी को हम जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट कहते हैं। मतलब वहीं पर learning होगी। आ, इस चीज को आप इस तरह से समझिए। ओके, चलिए मैं यहीं पर आप लोगों को समझा देता हूँ कि सपोज कीजिए कि उसने देखा कोई क्वेश्चन था, किसी क्वेश्चन में बच्चा अटक गया है, तो अभी वो डिसइक्विलिब्रियम के स्टेज में है, वहाँ पर स्ट्रगल स्ट्रगल कर रहा है, उसका जो प्रीवियस knowledge था उसको लेके उसको यूज करके वो कुछ नया फाइंड आउट करने की कोशिश कर रहा है। अब teacher यहाँ पर teacher का काम है कि teacher उसके जो आ, उसका जो स्कीमा है या उसका प्रीवियस जो knowledge है उसमें कुछ ऐसा ऐड करे जिससे कि student अपने आप क्या करे, आंसर तक पहुँच जाए। अब उसने कुछ ऐसा नहीं कि वो सॉल्व करके दे दे उस प्रॉब्लम को, वो कुछ ऐसा ऐड करे जिससे कि वो खुद यहाँ तक पहुँचे आंसर तक, तब हम उसे कहेंगे कि वो इक्विलिब्रियम के स्टेज तक पहुँच गया है और वहीं पर उसने सीख लिया। तो ये जो प्रोसेस था बीच का, इसी को हम क्या बोलते हैं, जेपीडी बोलते हैं, zone of proximal development. Children should be able to do their own experimenting and their own research. देखिए वही बात मैंने कहा, पियाजे ने भी यही बात कही है, children should be able to do their own experimenting, मतलब खुद करे वो यहाँ पे, वो ये ना हो कि teacher उसे खुद से बता दे आंसर जाके, ठीक है। तो उसका जो एक्सपीरियंस, जो एक्सपेरिमेंटिंग होनी थी वो तो हुई नहीं फिर।
Teacher of course can guide और गाइड कर सकता है by providing appropriate material, but the essential thing in that order for a child to understand something he must construct it, uh, it himself. उसे खुद से उसे कंस्ट्रक्ट करने दो, उसे खुद से उसे बनाने दो। He must reinvent it, और उसे खुद से इसको री इन्वेंट करना है, दोबारा से बनाना है। Every time we teach a, uh, teach a child something, we keep him from inventing in himself. On the other hand, that which we allow him to discover by himself will remain with him visibly. अब जो बच्चे को हमने डायरेक्ट कुछ चीज दे दी वो उसको, अ, उसके स्कीमा में ऐड नहीं होगा, लेकिन अगर हमने उसे खुद करने दिया तो जो एक्सपीरियंस होगा वो उसके खुद के स्कीमा में ऐड हो जाएगा। इसलिए हमने बच्चे को सिर्फ वही हेल्प करना है जहाँ तक कि उसमें हेल्प करना है जहाँ कि वो अपने सोल्यूशन तक पहुँच जाए। एक बार हम फिर से इसे सम अप कर लेते हैं और ऊपर से देखते हैं कि हमने क्या-क्या चीजें सीखी और क्या-क्या यहाँ पर इम्पोर्टेंट था। अ, तो सबसे पहले तो हमने क्या देखा था कि जो पियाजे हैं, ये वाला देख लेते हैं। पियाजे ने स्टेजेस के बारे में बात की है, sensory motor, pre operational, concrete operational, formal operational, सारी चीजें आप लोगों को समझ में आ गई होंगी। एक बार मैं इसे सम अप कर लेता हूँ आप लोगों के लिए। Age birth to 18 to 24 months, यहाँ पे बच्चा जो है वो सिर्फ सेंस करके चीजों को सीखेगा, छूकर सीखेगा। और ऑब्जेक्ट परमानेंस वाले स्टेज, आ, इसको कहा। 2 टू 7 इयर्स में वो सिंबॉलिक थॉट जनरेट कर सकता है, लेकिन किसके बारे में कर सकता है? सिर्फ जिन चीजों को देख रहा है, जिन चीजों को छूकर देख रहा है। कॉन्क्रीट ऑपरेशनल में क्या होगा, यहाँ पे लॉजिकल थॉट कर सकता है, लेकिन ध्यान रखिए यहाँ पर भी क्या कर सकता है, उन्हीं चीजों को जो उन-, उसने देखी है और जिन चीजों को छू सकता है। फॉर्मल ऑपरेशनल में क्या होता है, ये एडोलसेंट टू एडल्टहुड एज है, यहाँ पे वो साइंटिफिक रीजनिंग कर सकता है, मीन जिन चीजों को उसने छुआ नहीं है या जिन चीजों को उसने नहीं देखा है उन चीजों के बारे में भी वो विचार कर सकता है, उन चीजों के बारे में सोच सकता है। इसके बारे में हमने कुछ, अ, देखी थी, ये सारी चीजें देखी हैं। अब मैं आपको सीधे डायरेक्ट ले जाता हूँ कुछ जो हमने, अ, टॉपिक्स किए थे, जैसे कि यहाँ पे है स्कीमास। स्कीमा हमने, मैंने कहा था आपको कि वो दिमाग में इसे एक बिल्डिंग ब्लॉक्स भी कहा जाता है, बेसिक बिल्डिंग ब्लॉक कहा पियाजे ने, और उसने अपने दिमाग में बच्चे ने जो भी जिस चीज के प्रति उसने क्या किया है, कुछ, अ, बिल्डिंग ब्लॉक्स बना लिए हैं। तो इसके लिए हमने देखा ये फोटो और, अ, इस पिक्चर से हमने समझने की कोशिश की कि यहाँ पर जो बच्चा है उसने क्या कहा, ये उसने पहली बार लाइफ में क्या किया, डॉग देखा। तो डॉग की उसके दिमाग में एक पिक्चर बनी कि उसकी एक पूंछ होती है, उसके चार लेग होते हैं, कान होते हैं, और जो भी इस तरह का जिस जिस भी चीज में ये तीन चीजें उसे दिखाई देंगी उसको वो क्या कहेगा, डॉग कहेगा। और फिर उसने उसे टच करके देखा, डॉग को टच करके देखा तो उसे फरी लगा। फिर उसने उसे देखा कि ये भौंक रहा है, तो उसने अब एक पूरा अपना एक बना लिया स्कीमा कि ये डॉग का स्कीमा जो भौंकता है वो इस तरह से फरी लगता है टच करने पे, ये डॉग था। लेकिन हुआ क्या कि कुछ दिन बाद उसको मिल गया एक, उसको दिख गई एक कैट। जब उसको कैट दिखी तो उसको उसने क्या कहा, उसने कहा इसमें ये सारी चीजें हैं, इसका मतलब क्या है, ये है डॉग। लेकिन उसमें एक स्कीमा उसका नहीं मैच हो रहा, मीन सपोज करो कुछ स्कीमा उसका मैच नहीं हो रहा, जैसे कि वो चढ़ गई पेड़ पे चढ़ गई बिल्ली। अब उसने देखा कि अरे ये तो क्या है, ऊपर चढ़ गई, तो ये मतलब कुत्ता उसमें ऊपर चढ़ता है। लेकिन parents ने बताया कि नहीं ये क्या है, कैट है। तो कैट का स्कीमा और डॉग का स्कीमा, यहाँ पर आप देख सकते हो डॉग एंड कैट, उसने दो स्कीमास क्या कर लिए, बना लिया अपने दिमाग में, और दोनों को अगर वो अच्छे तरीके से यूज कर पा रहा है तो हम बोलेंगे कि उसने चीजों को असाइमिलेट कर लिया और अडेप्टेशन उसकी life में हो गया। इस प्रोसेस को, अडेप्टेशन का जो प्रोसेस होता है उसमें दो चीजें आ जाती हैं, असाइमिलेशन आ जाता है, अकोमोडेशन आ जाता है। असाइमिलेशन तब होता है जब वो किसी न्यू एक्सपीरियंस को एग्जिस्टिंग स्कीमा से क्या कर लेता है, सॉल्व कर लेता है। लेकिन अगर उसने अपने स्कीमा में कुछ चेंजेस भी कर लिए, खुद ही चेंजेस कर लिए उसने, तो उसको क्या कहेंगे, आ, उसको हम कहेंगे कि उसने अकोमोडेट भी कर लिया है। मीन्स एक एक जगह तो उसने सिर्फ क्या किया, उसको सॉल्व कर दिया बस कि अच्छा ये उसने एक बिल्ली देखी और उसने कहा कि डॉग का उसके पास स्कीमा था ही उसके ब्रेन में, लेकिन उसने क्या किया कि उसमें से कुछ चीजें हटा के या कुछ चीजें जोड़ के उसने क्या कर लिया, पहचान लिया कि ये कुछ और चीज है। ठीक है, जब बताया गया कि ये कैट है तो ठीक है ये कैट है। अब लेकिन वो अपडेट नहीं कर पाया, अगर वो अपडेट नहीं कर पाया तो असाइमिलेशन तो हो गया है लेकिन अकोमोडेशन नहीं हुआ। अपडेट कर लिया उसने अगर अपना स्कीमा तो उसे हम अकोमोडेशन कहेंगे। ठीक है, तो इतनी चीजें आप लोगों ने समझ ली होंगी। उसके बाद हमने कहा कि जो एजुकेशन है, एजुकेशन में हम इसको किस तरह से ऐड कर सकते हैं, तो हमें teaching जो मेथड्स हैं उनको हमें देखना है। सेंसरी मोटर में कौन-कौन सी थी, यहाँ पे हम लोगों ने देखा कि ऑब्जेक्ट परमानेंस गेम्स सिखाने हैं बच्चे को, सेंसरी प्ले करवाना है और इमिटेशन से हम बच्चे को सिखा सकते हैं। दूसरी जो स्टेज थी उसमें रोल प्ले हो गया, यूज ऑफ सिंबल हो गया, हैंड्स ऑन एक्टिविटी, इन चीज़ों के बारे में ऑलरेडी हम बात कर चुके हैं। आप लोगों को सिर्फ अगर ये हेडिंग्स भी याद रहती है तो आपको काफ़ी सारी चीज़ें याद हो जाएगी। ईगोसेंट्रिज्म एक्टिविटीज़ करवाई जा सकती है। कॉन्क्रीट ऑपरेशनल में teacher क्या क्या करवा सकता है, क्लासिफिकेशन टास्क करवा सकता है, हैंड्स ऑन एक्सपेरिमेंट करवा सकता है, लॉजिकल गेम्स खिला सकता है बच्चे को। उसके बाद आता है formal operational stages, hypothesis testing, abstract thinking कर सकता है, प्रॉब्लम सॉल्विंग करवा सकते हैं, डिबेट एंड डिस्कशन करवाया जा सकता है। इस स्टेज में फीडबैक एंड क्वेश्चनिंग भी करवाई जा सकती है। तो होपफुली कि आपको पियाजे पूरा समझ में आ गया होगा अभी तक, जो पूरा ये डिटेल्ड वीडियो है, और इसमें लगभग सारी चीज़ें आ गई हैं। आपको पियाजे समझ में आ गया होगा, उनकी थ्योरी समझ में आ गए होंगी, जो की टर्म्स हैं वो समझ में आ गए होंगे, और teacher teaching प्रोसेस में कैसे उसको यूज किया जाएगा, कौन-कौन सी टेक्निक्स यूज की जाएंगी, ये भी आप लोगों को समझ में आ गया होगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।